सब्सक्राइब करें GST platform YouTube channel को और बेल आइकन प्रेस कर लें जीएसटी और इनकम टैक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हां फ्रेंड्स, GST portal के अंदर जो आपको नोटिसेज रिसीव होती हैं, अब आप उसका ऑनलाइन रिप्लाई जो है वो भी फाइल कर पाएंगे। ये फैसिलिटी जो है वो इनेबल कर दी गई है। आप देख पा रहे हैं GST portal पे अगर आपको जीएसटी का ASMT 10 का नोटिस आया है तो उसके लिए अब आप GST ASMT 11 जो है ऑनलाइन फाइल कर सकते हैं। GST ASMT 10 कब आता है? Let suppose आपने GSTR 3B return अपनी फाइल कर दी और वो आपने करी है ड्यू डेट के बाद, तो उसके अंदर जो इंटरेस्ट का पेमेंट है वो पोर्टल से ना करके अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो वो आपको डिस्क्रिपेंसी इन रिटर्न कह के ASMT 10 के अंदर इंटरेस्ट का डिमांड जो है वो निकाल के भेजते हैं। तो इसका रिप्लाई आप ASMT 11 में ऑनलाइन भी दे सकते हैं। आपको ड्यू डेट से रिलेटेड अपडेट्स की रिक्वायरमेंट होती है या हर महीने जो भी जीएसटी के अंदर चेंजेस और इनकम टैक्स के अंदर चेंजेस होते हैं वो आपको मंथली टैक्स मैगजीन के अंदर दिए जाते हैं। अगर आपने अभी तक मंथली टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप इन नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके मैगजीन का सब्सक्रिप्शन जो है वो भी करा सकते हैं। यहां पर आप देखेंगे तो ASMT 11 के अंदर आपको जो रिप्लाई करना है उसका प्रोसेस क्या है। इसके लिए to file reply in ASMT 11 to the notice issued against the scrutiny of returns. ये जो मैंने आपको एक पॉइंट बताया है कि इंटरेस्ट के अलावा भी और बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जिसमें ASMT 10 issue होता है। जैसे कि आपने GSTR 3B में कुछ और ITC ले लिया है, आपके 2A या 2B में इनपुट टैक्स क्रेडिट जो है वो कुछ और ही आ रहा है। GST return के ऊपर जो ऑनलाइन वेबिनार ऑर्गेनाइज किया गया है 1 अगस्त 2021 को, इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए इन नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप रजिस्ट्रेशन डिटेल्स जो है वो ले पाएंगे। अब यहां पर अगर आप देखेंगे तो ऑनलाइन रिप्लाई देने के लिए आपको जाना है सबसे पहले GST portal के सर्विसेज टैब में। सर्विसेज टैब में आप जाएंगे, उसके बाद यूजर सर्विसेज और उसके बाद view additional notices oblique orders. यहां पर आप देख पा रहे हैं पोर्टल का स्क्रीनशॉट लगाया गया है। सर्विसेज टैब के अंदर यूजर सर्विसेज और उसके अंदर view additional notice and additional orders. इसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने वो सारे ऑर्डर्स, वो सारे नोटिस जो कि आपके अगेंस्ट इशू किए गए हैं वो यहां पर दे दिया जाएगा। जैसे कि यहां दिया गया है intimation for discrepancies in return form in GST ASMT 10 का नोटिस।
इसको आप यहां पर व्यू का ऑप्शन देखेंगे, इस व्यू पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही व्यू पे क्लिक करेंगे यहां पर आपके पास तीन ऑप्शन दे दिया जाएगा, नोटिस का, रिप्लाई का एंड ऑर्डर का। तो नोटिस के अंदर आपको डिटेल्स दिया जाएगा, जहां पर आपको नोटिस का फॉर्मेट रहेगा और उसके अंदर जो एलिगेशंस लगाई गई हैं उसके लिए क्या अटैचमेंट दिया है डिपार्टमेंट ने, क्या डिटेल्स है, वो दोनों चीज आपको यहां पर अवेलेबल कर दी जाएगी। जब तक आप रिप्लाई नहीं देंगे यहां पर स्टेटस दिखाया जाएगा pending for reply by the tax payer, यानी कि आपको नोटिस मिला है, अब आपको रिप्लाई देना है जो कि अभी फिलहाल पेंडिंग स्टेटस में चल रहा है। अब यहां पर आपको रिप्लाई देना है, उसके लिए क्या करें, रिप्लाई देने के लिए नोटिस वाले सेक्शन के नीचे जो ऑप्शन आ रहा है रिप्लाई, इसमें आप क्लिक करेंगे और उसके सामने जो एक विंडो ओपन होगा ऐड रिप्लाई का, उस ऐड रिप्लाई में नोटिस सिलेक्ट करेंगे। ऐड रिप्लाई का बटन आप जैसे ही क्लिक करेंगे वहां पर एक ऑप्शन आएगा नोटिस, आप नोटिस को सिलेक्ट करेंगे तो केस डिटेल्स के लिए आपको इंफॉर्मेशन जो है वहीं पर दिखा दिया जाएगा। जैसे कि यहां आप देख पा रहे हैं टाइप हमारा क्या है, नोटिस ASMT 10 के अंदर, डिटेल्स ऑफ SCN यानी कि डेट क्या है तो 5/10/2018 को यह नोटिस इश्यू हुआ, SCN का रेफरेंस नंबर क्या है। अब यहां पर आपको रिप्लाई देने के लिए बॉक्स दिया गया है। अगर आप इस रिप्लाई को और अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो यहां पर आप कर सकते हैं as per the sheet attached, और इसके बाद अटैचमेंट के अंदर आप यहां पर फाइल्स जो है वो अपलोड कर सकते हैं। हमेशा एडवाइजेबल ये रहता है कि रिप्लाई जो है इस छोटे से बॉक्स में ना दे करके सेपरेट आप एक ASMT 11 का फॉर्मेट मैनुअली ड्राफ्ट करें और उस पूरे ASMT 11 को यहां पर जो है अटैच करें, ताकि डिपार्टमेंट ऑफिसर्स को समझने में जो है वो आसानी रहे, वो कंफ्यूज ना हो जाए कि आपने रिप्लाई दिया किस चीज का है। इसके बाद अगर आपको जो नोटिस मिला है उसमें आपने कोई अमाउंट ऑफ टैक्स या इंटरेस्ट या लेट फीस एडमिट किया है जो आपने पेमेंट कर दिया है, तो उसका डिटेल्स आपको भरना होगा कि किस टैक्स पीरियड से लेके किस टैक्स पीरियड तक का ये नोटिस था, जिसका आपने अमाउंट जो है वो पे कर दिया है, टैक्स है या इंटरेस्ट है, ये सारी डिटेल्स आपको यहां पर भरनी है। आपको अपना रिप्लाई अटैच करना है। रिप्लाई अटैच करने के बाद आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं और प्रीव्यू के बाद आप इसे फाइल कर सकते हैं। अब यहां पर आपको देखना होगा कि जो अमाउंट एडमिटेड या अमाउंट पेड है उसके अंदर किस तरीके से आप डिटेल्स जो है भरेंगे। यहां पर एक्ट वाइज आपको डिटेल्स जो है भरना है, CGST का अलग, SGST का अलग और IGST का अलग। क्यों ऐसा? क्योंकि हो सकता है जो आपको नोटिस मिला है उसमें CGST का कुछ और अमाउंट है, SGST का कुछ और अमाउंट है और IGST का कुछ और अमाउंट दिया गया है। तो यहां पर आपको एक्ट वाइज जो है वो डिटेल्स भरना होगा। रिप्लाई के अंदर आपको यहां पर फिर दिखाया गया है कि इस बॉक्स के अंदर आप इसका रिप्लाई जो है वो डाल सकते हैं। एडिशनली आप यहां पर अटैचमेंट भी लगा सकते हैं। जब ये सारी चीजें हो जाए, जब आप प्रीव्यू चेक करेंगे तो आपके सामने ASMT 11 जो है वो कुछ इस तरीके से दिखाया जाएगा, जिसमें आपका GST number, आपका नाम, details of notice and date of issue of notice भी रहेगा। टैक्स पीरियड, किस पीरियड के लिए नोटिस आया था, क्या है आपकी रिप्लाई, यानी कि जो डिस्क्रिपेंसी आया है उसके अगेंस्ट आप क्या रिप्लाई देना चाहते हैं वो यहाँ पे देना है। रिटर्न फाइल करके जो अमाउंट आपने पे किया है उसका ब्रेकअप यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद जब आप इसे फाइल कर देंगे तो फाइल करने के बाद अब आपका ऑर्डर जो है वो डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स जो हैं वो इशू करेंगे और आपका ऑर्डर आपके पोर्टल पे इसी ऑर्डर्स वाले सेक्शन में दिखा दिया जाएगा। जो आप रिप्लाई देंगे वो रिप्लाई कुछ इस तरीके से यहां पर पॉपुलेट कर दिया जाएगा और यहां पर reply furnished pending for order by the tax officer जो है वो स्टेटस के अंदर अपडेट हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस है GST ASMT 10 के ऑनलाइन रिप्लाई देने का और इसके अंदर ऑर्डर्स जो है वो किस तरीके से रिसीव होंगे यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहां पर ऑर्डर के सेक्शन में जब आपने रिप्लाई दे दिया है तो टाइप में आ गया ड्रॉप the proceeding, यानी कि जो एलिगेशन था वो आपने फुलफिल कर दिया। That means आपके अगेंस्ट ऑर्डर जो है वो निकल चुका है और आपके अगेंस्ट जो एलिगेशन है वो खत्म कर दी जाएगी और ऑर्डर जो है यहां पर डिपार्टमेंट की तरफ से अपलोड कर दिया जाता है, जैसे कि order for dropping the proceedings issue. तो ऑर्डर जो है वो इशू हो गया, अब आपका काम जो है यहां पर एंड हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको पूरा प्रोसेस जो है वो फॉलो करना होगा। चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आशा करते हैं कि आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि अब GST PORTAL के अंदर अगर आपको ऑनलाइन रिप्लाई देना है किसी नोटिस का तो वो किस तरीके से दे सकते हैं। अगर आपको परेशानी आती है ड्राफ्टिंग में तो आप हमारी प्रोफेशनल टीम की मदद भी ले सकते हैं। सेम नंबर पे कॉल करके आप ड्राफ्टिंग वगैरह भी करवा सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम ट्यून इन किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया गया रेड कलर का सब्सक्राइब बटन प्रेस कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक रेगुलरली पहुंचती रहें। Thank you and have a nice day.